सोहिला रा गवडी दीब की महला पहला गुरू ग्रंच साब जी दे अंक बारा ते ए बाणी सोहिला शुरू होन जा रही है सत्गुरू ग्रंच साब जी दे लडी वार इस पाठ अंदर ए तीजी बाणी है जिसनों सिख रहत मर्यादा विच नितनेम दी बाणी करके शामल कीता गया है पहली बाणी गुरु गरंज साब दे अंदर गुरु नानिक साब जी दी उचारन कीती होई जाप है दूजी बाणी सो दार जिसनों आम तौरते असी रहरास दे नाम नालवी जान दे हां पांज शब्द एस सरलेख हेट हन और चार शब्द अगे सो पुर्ख दी बाणी हेट दर जहान साथ गुरु गुरु नानिक साब जी दा उचारन कीता होया एस सोईला बाणी दा पहला शब्द है जो गुरु गरंज साब जी दे अंक बारां ते शशोबत है सोईला बाणी दा अखरी अर्थ है मंगल मई गीत परमेशर दी सिफ्थ सला कीरती राग गौडी अते दीप की दो मिलवें राग गांदे विच एस शब्द नो गौण दी हदायत है गुरु नानिक साब जी दा उचारन कीता होया एस पहला शब्द है अते इस तों बाद चार होर बाकी शब्द हन कोल मला के पांच शब्दां दा एस संग्रे है कई वार असी जाने अन जाने अंदर एस बाणी नो कीरतन स्वेला दा ना देके वी याद कर दे हा जो के अशोद है गुरु गरंच साब जी दी एस बाणी दा नाम स्वेला है सत्गुरु गुरु नानिक साब जी दा उचारन कीता होया ए पहला शब्द आओ विचार सैथ श्रवन कर दे हा सत्गुरु गुरु नानिक साब जी ने एस शब्द वेच अकाल पुर्ख जी दा मंगल सब तों पहला कर दे होया बक्षिश अकाल पुर्ख जी नो याद कीता है अकाल पुर्ख एक है अते ऐसे अकाल पुर्ख दी सोजी गुरु दी किर्पा द्वारा ही हुंदी है जैंकार कीरत आखिये करते का होय बीचारो जेस सातसंग कारवेच परमातमा दी सिपसला कीती जांदी है अते करतार दे गुणा दा वीचार हुंदा है तित कार गावु सोहिला सिवर हो सिर्जन हारो हे जेंद ओस सातसंग कारवेच जाके तूँ भी परमातमा दी सिपसला दे गीत सोहाग मिलाप दे सोने गीत गा ओस सिर्जन हार नो याद कार ये थे चेता रखन वाली बात है कि सात्गुरु गुरु नानिक साब जी दा उचारन कीता होया ये पहला शब्द जेस विच सात्गुरु जी ने अकाल पुर्ख जी दे मिलाप दी गल सडे नलसांजी कीती है ते सानु समझाया है कि पले ओ ओस अकाल पुर्ख जी दी सिफसला सात्गुरु दी संगत वे जाके हमेशा कर दे रहना चाईदा है जेवें एक बच्ची ने सौरे कार वेच जाना होवे ते सौरे कार वेच जान तों पहला ओथे मंगल दे खुशी दे गीत गाय जान दे हन जिनना विच थोड़ा विशोड़े दा पाव भी है प्यार दा पाव भी है ते अगले कारजान वास्ते त्यारी दी प्रेरणा भी है सत्गुरु गुरु नानिक साब जी ने एस शबत अंदर सानु समाज विच रेंदियां होयां जिमेवारियां निबाउदियां होयां अकाल पुर्ख जी दी सिफसला करण लई प्रेरिया है के पाई सत्संगत कारवेच जित्थे हमेशा ओस करते दी कीरती हुंदी है तुसी कीरती करण लई संगत वेच जोड़ो और गुरु की संगत वेच जोड़ देयां होयां ओस सिर्जन हारनू सदा ही सिमरो ओस दे मिलाप लई कीरती करदे रहो तुम गाबो मेरे निर्पाओ का सोहिला सत्गुरु आख दे हे मेरी जिंद तुम सत्संगिया नाल मिलके सत्गुरु जी नाल मिलके निर्पाओ खसम दी सिफ्थ सला दे गीत आख वाई गुरु अकाल पुर्ख दे सोने गोण गाइन कार हो वारी जित सोहिला सदा सुख होए रहाओ सत्गुरु आख दे मैं सद के हां उस सिफ्थ सला दे गीतों जिस दी बरकत नाल सदा सोख मिलदा है सत्गुरु इसे लई रहाओ दी पहली पंक्ती दे अंदर वी बक्षिश कर दे आख दे हन हे मेरी जेंद तूवी गा तूवी ओस सिफ्थ सला दे गीतनों जीवन दा आदार बना मैं वी उसे सोई लेतों कुरवान हां बले हार हां जेस गीतनों गौंदियां होयां जीवन अंदर सोख वसदा है सची बात है मनोख सोख चौंदा है पर जिनना गल्ला विच्चों सोख लबन दा सी यतन कर रहे हां उना गल्ला अंदर फोकियां कर्म कांडी विचारां दे अंदर फोके कर्म कांडी जिनने वी सिलसले साड़े समाज अंदर पर चलत हन इना वेच सोख दी आस नहीं कीती जा सकती सुख मिलदा है तां केवल परमेशर दी सिफ्थ सला विचों मिलदा है ते परमेशर दी सिफ्थ सला केवल फोकी नहीं जे यसी मनों करिये साड़े हिर दे अंदरे वास जाए तां जीवन दे विचों ही सुख प्रापत हुंदा है पैदा हुंदा है इसे लिए सत्गुरु बक्षिश कर देयां, सानु पावन बाणी दे अंदर, इस तरह भी समझाओं दे हन, सुख नाहीं, बहुत आतान खाटे, सुख नाहीं, पीक है नृत नाटे, सुख नाहीं, बहुत देश कमाए, सर्ब सुखा, हार हार गुन गाए ते सत्गुरु गरीबन वाज, सुईला बाणी दे पहले शबदे रहाओं अंदर, बक्षिश कर देयां, आख देहन, हाँ वारी, जेत सोहिला है, सदा सुख होए, मैं कुरवान हां, बलेहार हां, जेस सिफ्थ सलादे गीतनू गौण नाड, जीवन वेच सुख मिलदा है समालियन ए शबद करम वाच वर्तमान काल अते आनपुर्ख वेच है सद्गुरु आख देहन, हे जिन्दे, जेस खस्म दी हजूरी वेच सदा ही जीवन दी संभाड हो रही है, जो दाता देन वाड़ा है, मालक हर एक जीवन दी संभाड करदा है ऐसे प्रमेशर नूं तूं सदा गा, उस नूं चेते राख, जो सारे जीवन दी संभाड करदा है, जो सारे जीवन देख रहा है, पाल रहा है तेरे दाने कीमत ना पवै, तेस दाते कवन शमार जिस दातार दियां दातां दा मुल हे मेरी जेंद, तेरे पासों नहीं पा सकदा हे मेरी जेंद, तूं करते दियां दातां दा मुल नहीं पा सकदी कीमत नहीं ला सकदी, अंदाजा नहीं ला सकदी ओ दातार दा अंत के में पाया जा सकता है जिस दियां दाताँ दावी अंत पौणा अउखा है शुमार शुमार दा अर्थ है अंदजा अंत अखीर पाव जिस दाते दियां दाताँ निया हन उना दा अंत नहीं पै सकता तां दातां देन वाले दातार नों गिंदती मिनती वेच केमें लेंदा जा सकता है संबत साहा लिखिया मिलकार पावो तेल सत्कुरु आख दे हे मेरी जेंद ए साहा सार्यां दा लिखिया है सारियां दे जीवन अंदर ए मिलाप दी कड़ी ए मिलाप दे पाल सारियां दी जिन्दगी अंदर हन पर असल विच ए मिलाप दे पाल हासल ओई कर दे हन जेड़े सिफ्थ सला दे गीतनों गौंदे हन संबद दा अर्थ है वरा साल ते साहे दा अर्थ है ओ समा जदों व्यक्ती ने दूजे पासे तुरके पाव सोरे कर जाके पती दे नाड मिल जाना है ओ समा जेड़ा व्यादा मिलाप दा मिथिया गया है सत्गुरु आखते संबद साहा लिखिया ए मिलाप दा समा सार्यां दा लिखिया होया है मिल कार पावो तेल तुसी सत संगिया नाड मिल के ए मिलाप वाला सबंद मिलाप वाली त्यारी अपो अपनी शुरू करो तांके करते अकाल प्रखजी दे नाड साड़ा मिल हो सके देहो सजन असी सडिया ज्यां हो वै साहिब से मेलाप हे सजन हे सात संग सहे लियो सानु असी सां देओ मैनु असी सां देओ तांके मैं उस साहिब नाड मेल हासल कर सका मेरा साहिब नाड मेल हो सके मैनु ऐसियां असी सां सात गुरू दे उपदेश दियां सोणियां विचारां बक्षिश करो मैं नू समझाओ जिनना असीसां दे सदका मैं सैब नाल सबंद जोड सकां मेरा वी जी करदा है मैं सैब दे मिलापदियां कडियां अपने जीवन वेच माना कार कार एहो पहुचा सदले नेतपवाना कार कार एहो पहुचा इसदा अर्थ है हर एक हिरदे करदे अंदर ए सद्दा ए सुनेहा ए साहे दी चिठी पहुंची है एसदा परवाना ए पहुंचया होया है हर एक जीवन दे अंदर सत्गरु अकाल प्रुखजी दे मिलाप दे पाल पै होए हान पर असी क्योंके समाज दे संसार दे रसां कसां वेच उड़जे होए हां असी आपो अपनी माएक दोड़दे अंदर हां एसलई असी उनना पलावाल त्यान नहीं देंदे असी कदीवी करते अकाल प्रुखजीतों विछडे होण दा एहसास अपने जीवन दे अंदर मैसूस नहीं कर दे इसे लई सानू मिलाप वालियां जो कडियां मिलाप वाले जो गोण साठी जिंदगी अंदर पै हन उनन वसी वर्तन दा यतन नहीं कर दे सद्गुरु आख दे हन कार कार एहो पहुचा हरेक कार दे अंदर हरेक हिर्दे दे अंदर मिलाप दी ए चिठी सा चिठी है सदडे नेत पवान्न और सत्गुरु दी किर्पा नाड सानु सद्देवी रोज पेंदे हाना मिलाप लई सत्गुरु दे करों आवाज भी नेत पेंदी है पर असी सुनी अन सुनी करके एस पास्यों अवेसले रहन दे हा सद्धन हारा सिम्रिय नान को से दें आवाना सत्गुरु आखदे हे सत्व संगियों ओ सद्धा पे जनवाले प्रभु पतीनु याद रखना चाईदा है क्योंके ओ गुरु दे राइसानु सद्धे पेज रहा है मिलाप लई और असी अवेसले हां नहीं अवेसले नहीं उना चाईदा सद्धन हारा सिम्रिय है उनु याद रखना चाईदा है पुलना नहीं चाईदा ते सद्ध गुरु अखीरते कवी शाप वर्त दे होयां आख दे है नानक सद्धे भी ओ देन निडे आ रहे हन जदों असी सिम्रना शुरू करांगे याद करना शुरू करांगे सद्धे अंदर भी मिलाप दी तांग पैदा होएगी अवेसला पन शड़ दे आंगे असी वी साई चिठी दे अनुसार अपने जीवन दे पांद नु अरंब करांगे ते सद्ध गुरू आख दे है पले ओ ए मिलाप दे देन नेडे हन सद्धा वी मिलाप अकाल प्रुख जी दे नाल हो जाएगा राग आसा महला पहला सद्ध गुरू जी दा सोईला बानी दा ए दूजा शब्द है जो राग आसा विच्चों है अते गुरू नानक साब जी दा ही उचारण कीता होया है सद्ध गुरू जी ने एस शब्द आरामब वेच कोज आनमती विचार नू समणे राख के फिर सानू समझाओन दा यतन कीता है सद्ध गुरू आख दे हे पाई शे शास्त्र हन शे ही इन शास्त्रां दे चलान वाले हन पाव इन शास्त्रा नू जो लिखन वाले पैदा करन वाले हन अते इन शास्त्रां दे शे ही सिदात हन पाव है शाष्तर शे हन शाष्तरां दे करते भी शे हन जे में के प्रफेसर साब सिंग जी ने शे शाष्तरां दे जो ना हन ओ दरपन अंदर साडेले लिखे हन शांक, नियाए, विशेशक, योग, मिमांसा, वेदांत अते इन शे शाष्तरां नो लिखन वाले शे ही करते हन जिनने इस शाष्तरां नो पैदा कीता है पहला है कपल, दूजा गोतम, तीजा कनाद, चोथा पतंजली, पंजमा जैमनी, ते शेमा व्यास सत्गुरु आख़दे जेमें शे शाष्तर, शे ही इन दे लिखन वाले, अते इन शे शाष्तरां दे वाख वाख, एक दूजे तों, अड़ अड़, शे ही उपदेश सिदात हाना गोर गोर एको, वेस अनेक सत्गुरु आख़दे पर इन सारें दा मूल गुरु प्रमातमा एक है पामे के शाष्तर शेहन, करते शेहन, अते सिदात वी वखो वख, अड़ो अड़ हन पर असलियत ए है के मूल अकाल पुर्ख फिर भी एक है इस सारे सिदात उस प्रभु दे ही अनेका वेस हन जो वख वख रूपां दे अंदर समाज अंदर सानू मिल दे हन कुल मिला के सत्गुरु जी एशबदे राइं बख्षिश कर दे हन के लिखन वालेयाने वाख वाख द्रिष्टी कौन तों अकाल पुर्ख जी बारे आपो अपने विचार द्रड कीते हन वाख वाख विचार साड़े सामने राखदयां होयां भी करते नूँ वाख वाख नहीं वेख्या जा सकदा वंडिया नहीं जा सकदा करते दा कोई रूप रेख रांग आपो अपनी मर्जी अनसार निश्चत नहीं कीता जा सकदा पामे करता एक है वाख वाख रूपां दे अंदर स्रिष्टी दे अंदर ओ आपना रूप जार कर रहा है पर सद्गुरु आख दे हन एना ने अपो अपने द्रिष्टी कोंतों अकाल पुर्ख जी नू ब्यानन दा यतन कीता है सद्गुरु जी रहाओ दे एस बांद दी पहली पंक्ती दे अंदर बक्षिश कर दे आख दे हे पाई जेस साथ संगत वेच गुरु दे सबंद नाड गुरु दे राई गुरु दी विचार लेके कर दे नू याद कीता जान्दा है तुम इसे नाड ही अपना सबंद योड के राख तो उसे सिफ्थ सलावाले कार सत संगत दा आसरा लई राख इसे नू सामके राख इसे वेच तेरी पलाई है पाव सत्गुरु जी ने जो शबदे पहले बंद अंदर साड़े सामने एक विचार रखे आसी शे शास्तर हन शास्तरानू रचन वाले शे ही करते हन अते इन शे करते आने शे शास्तरान दे अंदर वख वख आपो अपने द्रिश्टी कौन ब्यान कीते हन सत्गुरु आख दे हे पाई एहू जय वखरेवया विच पैन नाड़ो चंगा है एहू जय वखरेवया विच उलजण दी थान ते करते बारे आपो अपने वखरे वखरे द्रिश्टी कौन रचन दी थान ते चंगा है इको ही सतसंगदा आस्रा राख लिया जाए और सतसंगदा आस्रा राख देया होयां सिर्फ करते दी कीर्तीनों ही जीवन दा अदार बनाया जाए करते दी कीर्तीनों अदार बनाओन वेच ही साड़ी पलाई है इसे वेच ही साड़ी वड़ियाई है सत्गुरु जी ने पहले विचार नो ही होर द्रिड कर देया होया बक्षिश कीती है ते महराज आख दे जेवें समय नो वक्षो वक्रे टांगनाल मापन दा साड़ा आपो आपना तरीका है असी जे समय नो मापना होवे समय नो समझना होवे ते असी चसियां दे राईं विश्वयां दे राईं कडियां दे राईं पैरां दे राईं थितां दे राईं वारां मह निया वरिया दे राएं इस समे रージ사를 वांड लेंदे हां समे रージब करके आपनी सहूलत लई समय नूं कंटेयां वेच मिन्टां वेच सकिंटां वेच दिनां वेच महिनिया वेच वण्ड सकदे हां सत्गुरु आखदे है जेवे समय नू अशी आपो अपनी मर्जी नाड आपो अपने तरीके नाड मिंटां सकिंटां देना में ही निया सालां वेच वंडिया है इसे तरह जीव अकाल पुर्खनू वी वाख वाख करके वेखन दा यतन कर दे है वांड के देखन दा यतन कर दे है जदों के पलाई अकाल पुर्ख नो वांड के वेखन वेच नहीं आपो अपने द्रिष्टी कोन तै करन नाड अकाल पुर्ख दी समझ नहीं लगेगी सगों अकाल पुर्ख दी वड़ियाई की तियां ही साड़े जीवन दी पलाई है साथकुरु आखदेंवन सूरज एक है पर सूरज नाड सबन्दत रुतां वाक वाक चानओ जे मैं समा बदलदा रहिनदा है सूरज लगातार एक राश्तों दूजी राश्ते अन्दर जानदा हुए ये नाड सबन्दत फिर रुतां बदल दियां रहिनदिया है सद्गुरु आख़दे जे में रुतां थेर नई अगे तों अगे नमियां रुतां जड़ी हैं उस सामने आ जान दी हैं हलांके शे रुतां मिथियां होई हैं एक रोत खतम होंदी है, दूजी रोत शुरू हो जान दी है, दूजी रोत खतम होंदी है, तां तीजी रोत शुरू हो जान दी है. सत्कुरु आख दे सूरज एक है, पर सूरज नाल सबंदत रुतां वाख वाख हन अनेक हाना। करता तां एक है पर करते दे वेश करते दे रूप करते दे एस समाज विच परगट होन दे जो टांग तरीके हन ओ वाख वाख मनने जा सकते है करतार दे ए सारे सिदात अनेका ओदे आपने सरूप हन वाख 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 लोका ने मिधे होये हन जेवे सूरज तांपवे एक है पर सूरज नग सबंधत रुतां वाख वाख हन समाब एक है पर समय नूँ वाणड़ के देखन दा जो साड़ा भीच और वाख वाख है जेवें अकाल पुर्ख एक है पर अकाल पुर्ख नो समझन वालियां दे विचार आपो आपने हन ओ आपने आपने तरीके नाड बियान कर दे हन सद्गुरुजी ने रहाऊ आले बांधते सानू के अंद रत कीता है कि caterpillar कोई आंथ नहीं पौणा करते दे बारे ये बियान नहीं करना कि करता किन्ना वढ़ा है करते दे किन्ने को रूप हन सगों ये देखना है कि करते दी वड़ियाई साड़े जीवन लई किन्नी लाब दायक है राग तनासरी महला पहला सोईला बाणी दा ये तीजा शब्द है गुरु नानिक साब जी दा ही उचारण कीता होया है अते राग तनासरी विच्चों है सत्गुरु गुरु नानिक साब जी ने इस पावन शब्द अंदर जो एक समाज अंदर तार्मक तौरते परचलत रवायत आरती दी चल रही सी सत्गुरु जी ने इन शब्दां द्वारा इस पर चलत आरती दा खंडण कीता है महराज सचे पाच्छा जी ने सानू समाज विच रहन वाले जीवान ए बक्षिश कीती है के पलियो सनू अपने तौरते अपनी मर्जी नाड जो असी शोटियां मोटियां आरतियां तै करके करता अकाल पुर्खजी दी आरति सारी कुद्रत कर रही है सारी कुद्रत अकाल पुर्खजी दे बनाए नियम विच पाने विच रह के चाल रही है जे में करता पुर्ख जी ने जेड़ी चीजनू टिकाया है जेड़ा वी उसनू फर्ज ड्यूटी दिती है ओ अपो अपने फर्ज ड्यूटीयां निबा रहे हन। सनू केवल विखावे दे तौरते कुझ थाल अंदर दीवे जगा के फोल राख के इतियाद के किसे परचलत मूर्ती दे सामने व्यक्ती दे सामने आरतियां दी लोड नहीं करता अकाल प्रखजी दी आरती जो कुदरत कार रही है सानू एस परचलत आरती दे अंदर शामल होना चाईदा है। कीता है ते सत्गुरु जी इस मुबार्क शबत दे अंदर बक्षिश कर दे होयां सानू समझाओ दे होयां आख दे हन। सारा अकाश मानो थाल है सूर्ज ते चंदरमा उस थाल वेच पै होए दो दीवे हन। तारियां दे समू मानो थाल वेच मोती रखे होए हन। तूप मलान लो पवन चवरो करे सगल बन राए फूलंत जोती। मल्यान लो दा पाद अर्थ है मल्य पहाड वलों आउन वाली हवा। केंदे जेडी मल्या परबत वलों खशबूदार चंदन नाल सुगंदत होके हवा आ रही है। मनो करते अकाल पुर्ख जी दी एस कुदरत दे अंदर ए तूफ अपने आप वेच तोखरया है। हवा चाओर कर रही है सारी बनस्पती जोत रूप प्रबू दी आरती वास्ते फुल अरपन कर रही है। कैसी आरती होए हे करता पुर्ख जी तेरी कैसी सुंदर आरती हो रही है किन्नी सुंदर आरती ए कुदरत आपने आप वेच कार रही है। पाव खंडणा तेरी आरती हे जानम मर्न कटनवाले प्रमेशर जी जेडे ए कुदरत दे वाख वाख पाख तो आड़ी आरती कार रहे हैं किन्नी आदपोत पाव किन्नी सुंदर सोनी रहास्मई ए आरती तो आड़ी चाल रही है। आनहता आनहता जो बिना वजाए वजे एक रास वजे पाव तो आड़ा जो हुकम शाबद इस सारी काइनात वेच एक बराबर वाजरिया है ते सदा वाजरिया है बिना रुकणतों वाजरिया है सारे जीवान दे वेच वी तेरी ही जीवन राओ चाल रही है मनों तेरी आरती वास्ते ए नगारे वज रहाना। सहस तब नैन नन नैन हैं तो हे का सहस मूरत नन एक तो ही। तो अड़ी आपनी कोई वी इस तरह अकार वाली कोई मूरती कोई शकलो सूरत तै करके बनाया होया कोई अकार नहीं है। पर सब जीवां विच व्यापक होन करके हजारां तेरियां अका हन पर क्योंके तुँँ आप निराकार हैं एस लए हे प्रभु तेरी आपनी कोई वी एक आख निश्चत नहीं किती जा सकती। हजारां ही तेरियां आपनियां शकला हन जो एस कुदरत दे अंदर दिखाई दें दिया हन पर ओंज एस कुदरत नों शड़ के तेरी आपनी एक वी मूरती नहीं बड़ाई जा सकती। कोई शकल त्यार नहीं किती जा सकती। साहस पाद बेमाल नान एक पाद गंद बेन साहस ताव गंद एम चालत मोही। हे वाहिगरू अकाल प्रख जी हजारां सोने तेरे पैर हन पर क्योंके तुँ निराकार हैं एस लई तेरा आपना निजी तौरते कोई पैर नहीं है। हजारां तेरे नाकाहन पर क्योंके निराकार होन करके तेरा आपना कोई भी नाक नहीं है। सत्ग्रु जी ने बक्षिश कर दे होयां एस बांददे अंदर एसम्याउनदा यतन कीता है कि करता आकाल पुर्ख जी आप निराकार हां करते दा आपना कोई आकार नहीं अपन जाप बाणी अंदर वी पढ़ दे हां सत्ग्रु जी ने बक्षिश कर दे हैं जाप बाणी दे अंदर वी सानुए सोजी बक्षिश कीती है थापे आ ना जाए कीता ना होए आपे आप निरंजन सोए सत्गुरु जी सुख्मनी बाणी दे अंदर वी कोज एसे तरंदा पाव सानू सपश्ट कर दे हन ते बक्षिश कर दे आख दे हन निरगोन सारगोन निरंकार शोन समाधी आप अकाल पुर्ख जी जित्थे निरगोन पाव निर अकार हन ओथे एस स्रिष्टी दे राई सारगोन सुरूप वी हन आप स्रिष्टी वेच राच के जीवां वेच प्रकिर्ती दे वाख वाख रूपां दे वेच दी दर्शन देंदे हन सब मैं जोत जोत है सोए हे अकाल पुर्ख सारे जीवां वेच तेरी ही जोत वर्त रही है तेरी ही एक राउ सारे जीवां दे अंदर परचलत हो रही है तेस दै चानन सब मैं चानन होए तेरी एस जोत दे प्रकाश नर सारे जीवां वेच चानन हो रही है पाव जो जीवां वेच सूज बूज वर्त रही है एक तेरी ही जोत दा प्रकाश है गोर साखी जोत परगट होए एस सूज बूज दी समझ व्यक्ती नूँ अपने आप विच नहीं आउं दी एस जोत नूँ एस सूज बूज नूँ जीवां दे अंदर चाल दी एस राउन नूँ परगट करन लई समझन लई गुरु सिख्या दी आत जरूरत है गुरु दी सिख्या नाड ही अकाल पुर्ख जी वाली एस सोणी सोजी बक्षिश हुंदी है जो तिस पावै सो आरती होए हे वाहिगुरु अकाल पुर्ख जो तैनू पौँदा है जो तैनू चंगा लगदा है जेस तरीके नाड तेरे बने होए नेयम जो तेरा ए वरतारा है स्रिष्टी दा जदों असी एदे वेच रहके तुर्दे हां तेरे पाणे नू मन के चल्दे हां असल वेच साडे लई एहो ही आरती है साडे लई सोनी आरती तेरे नेयम विच चलना ही है हार चरण कमल मकरांद लोबित मनो अनदनो मोह आही प्यासा हे रब जी तेरे चरण रूप काउल फुलांदे रास लई मेरा मान पावरा लल चाउंदा है तेरे चरण कमलांदे मकरांद लो मानन लई मेरा पावरा सदा ही तांग दा है हार रोज मैंनो इसे रास दी प्यास लगी होई है सा संग जी सारंग शाबत गुरु गरंसा वेच कई रूपा वेच वरतिया मिलदा है पर इथे सात्गुरु जी ने सारंग शाबत पपिये ली वरतिया है ते सात्गुरु जी आख दे हन मैं तेरा पपिया हां ते मैंनो तेरे ही मेर जाल दी तांग है इच्छा है जिस दी बरकत नाड मैं तेरे नाम वेच टेके आ रहां किरपा करके मैंनो नाम जाल उपदेश दा जाल बक्षिश कार तांगे मेरे जीवन दी प्यास बुझ जाए अते मेरा जीवन सफल हो जाए गुरु राम दाजी दा उचारन कीता होया स्वेले दा ए चाउथा शब्द है अते राग गौडी पूर्बी वेच उचारन कीता होया है काम क्रोद नगर बव परिया मिल सादू खंडल खंडा है सत्गुरु गुरु राम दाज सचे पाच्छा इस पावन शब्द अंदर साडे जीवन दे इस वरतारे नू बड़े प्यारे शब्दां दे वेच परगड कर दे हन सत्गुरु आख दे मनोखदा इस सरीर शैर काम करोद नाड परिया रेंदा है इस मनोखदा सरीर विकारां दे नाड सदा ही नका न करेंदा है सत्गुरु जी आख दे हन जेस मनोखदा नू अपनी जिन्दगी अंदर गुरु दी सिख्या नाड सोजी पैदा होनी शुरू ओई जेस मनोखदा ने मान तू जो तु सुरूप है अपना मूल पशान वाले राते तुरु दे होयां सैज सैज आपने मूल नू पशान न लई यतन शुरू कीते पूरब लिखत लिखे अनसार पाव जेस ने पहला त्यारी अपने जीवन वेच अराम कर लई उसने गुरू नाल पक्की साँज पाले उसने गुरू दी नेडता प्रापत कर ले ते सत्गुरू आखदे उस दे मान वेच अकाल पुर्खजी दी लेव अकाल पुर्खजी नाल साँज जेडी है ओ सदा ही बनी रहिंदी है मंडल मंडा ओ व्यक्ति सदा ही अकाल पुर्खदे चर्ना वेच जुड़िया रहिंदा है सत्गुरु जी आखदे एसे करके सानु गुरु अगे हाथ जोड़के ते एसे तरह एस पले कामलई त्यार रहना चाहिदा है ए बड़ा नेक काम है ए बड़ा शुबा वाड़ा काम है के दोवे हाथ जोड़के असे सत्गुरु दे अगे ही हाजर रहिए सत्गुरु दे उते ही आस परुसा रखिए क्योंके ए सरीर काम करोद आदिक विकारा नाल परिया होया है जे काम करोद लोब मो अंकार विकारा नाल ए जीवन परिया होयेगा ताँ परेशानियां वी वद होन गियां खुवारी वद होयेगी और दुखी हुंदियां होया एस जीवन नो जेत दी था ते हार वाले पासे असी ले तुरांगे पर जे सैज सैज साड़ी साज साड़ा सबंद सत्गुरु दी सिख्या नाल बन जाए ते सत्गुरु दी सिख्या सानों काम करोद वलों हटा के अकाल पुर्ख जीदे दया संतोख साच तीरज तारम इन गुणावल लेके तुरदी है सत्गुरु आखदे एसे करके ए पला काम है गुरु अगे निमर्ता सैत सदा हाजर रहना आजप्रोसा गुरु दे रखना सत्गुरु आखदे हन हे मनोख गुरु अगे टैप ओ गुरु दे अगे आपना आप समर्पन कर दे गुरु नू आप आप समर्पन करना ये बहुत नेक काम है वड़े पोनवाला काम है साकत हार रास साध ना जानेया तिन अंतर हो मैं कंडा है साकत साकत पामे के समाज विच जदों असी तुर दे हां ता समाज विच तुर दे हां साधे बहुते लोग पुलेखियां दे शिकार जड़े हन ओ कुछ आपने तरीके नर सोच दे हन के जड़ा व्यक्ती किसे पारम पुलेखे पकांड नू नई मनदा ज़ां किसे पारम पुलेखे पकांड दे खिलाफ बोलदा है ता साधे लोग उसनू साकत कहके बलाउं दे हन पर सत्गरुदी बाणी ने साकत मनुख दी परवाशा कुछ वखरी देती है सत्गरुदी बाणी साकत उस मनुख दी है जड़ा अकाल परखन शड़ के ते केवल माया दा बुराईयां दा पुजारी है जड़ा अकाल परखतों गुरुतों इलावा किते होर वी टेक राखदा है पर उसा राखदा है जड़ा आपने जीवन अंदर कपट राखदा है तोखा राखदा है इरखा नफरत राखदा है सत्गरु उसनू साकत मनुख कहके संबोधन कर दे हन दातार जी एस शबदी स्पंक्ती दे अंदर बक्षिश कर दियां आखदे हन जेडे मनोख परमातमा नाणों टुटे होए हन ओ उस दे नाम दे राखदे स्वादनों समझ नहीं सकते ओना दे मानवेच हं कारदा मानों कंडा है ओ एस कंडे दे कारण हरी स्वादतों परमेश दे उपदेश दे रास्तों सदा वंजे रेंदे हन जाओं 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 चलें चुबै दुख पावें जमकाल सहें सिर डंडा है ओ मनोख जेमें जेमें चल दे हन जेमें जेमें जिन्दगी दा सफर तै कर दे हन जेमें जेमें संसार दे कार विहार संसार का जिमेंवारिया जिमे जिमे चाल दे हन जिन्दगी दे अंदर जो जीवन वेच है उना नुचुबदा है दुखी करदा है और सद्गुरु आख दे जमकाल सहें सिर डंडा है रबी सिदात तों टुटे उन करके गुरु सिख्या तों मुँ मोड लेन करके काम करोध दे पुजारी उन करके ओ सदा ही जमादी मार चाल दे हन जमादा डंडा सदा ही उना दे सिरते पेंदा है सद्गुरु जी ने पामन बाणी दे अंदर साकत दे प्रवाशा नो बड़े प्यारे शब्दां दे अंदर होर भी रूप मान कीता है सद्गुरु आख दे हन अमरित कवरा बिखिया मीठी साकत की बेद नैनो डीठी एस साकत दी बेद है एस साकत दा जियोन टांग है उनो अमरित कवरा लगदा है जैर मिठी लगदी है उनो चूठ पसांद लगदा है चोरी चंगी लगदी है उनो करोध चंगा लगदा है उनो कामी वाशनामा चंगियां लगदी है पर सद्गुरु अकाल पुर्ख जी दे बक्षिश कीते हुए सोने नेम, सात, संतोख, दया, तरम, तीरज, इमानदारी ए पसांद नहीं एक कवड़े लग दे हा न हार जान, हार हार नाम समाने, दोख जानम मरन पवखंडा हे पर सत्गुरु जी, नाड ही ए बक्षिश कर दे हान, जिन्दगी दा दूजा पासा भी समझाओं दे हान, के साकत आपने रात उरदा है, ते जीवन वेच जो हॉमें दा कंडा है, उस कारण सदा दुखी रहन दा है सत्गुरु जी, दूजा पासा पेश कर दे हान, परमात्मा दे प्यारे बंदे, परमात्मा दे नाम उपदेश वेच जुडे रहन दे हान जे में के सत्गुरु जी ने पामन बानी दे अंदर सानू आवा गवन दी विचार वी बड़े खुबसूर्त शब्दा वेच समझाई है ते दाता जी आख दे हन, कब हुँ जी अड़ा उब चड़त है, कब हुँ जाए पायाले, लोबी जी अड़ा थेरना रहत है, चारे कुंडां पाले जदों जीवन वेच लोब होवे, विकार टेके होए ओन, ते ए मान कदी थेर नहीं रहनदा ए मान कदी तां सिवा पावना वाल दा उड़दा है कदी तां पियार वाले पासे दया वाले पासे दा उड़दा है ते अचानक ही निवान वाले पासे नू तोर जानदा है कदी लोट वाले पासे कदी किसे कोणों खोण वाले पासे किसे दूजे दा हाक मरन वाले पासे भी तोर पेंदा है सद्गुरु आख दे हन ए सदा ही फिर जम्मन मरन बनिया रहेंदा है जे सद्गुरु दे नाम नाडो सांज तोड़िये पर जो परमेशर दे प्यारे हन ओ नाम विच लग जान दे हन ते सदा समाय रहेंदे हन नाम विच ओ अपना जनम मरन दोख नाश कर लहेंदे हन अबे नाशी पुर्ख पाया परमेशर बहु सोब खांड ब्रहमंडा है ओना नू कदे नाश ना होन वाला सर्ब व्यापक परमेशर मिल पैंदा है ओना दी सोबा सारे खंडां ब्रहमंडां वेच हो जान दी है पाव ओ आपने जीवन वेच ओस ना नाश होन वाले नू सदा थिर रेण वाले परमेशर नू सर्ब व्यापक मालक जी नू मान दे हन ओस दे दर्शन कर दे हन गुणा दे राई ओ सदा ही अकाल पुर्ख जी नू आपने जीवन देवेच हर नाँ हाम गरीब मसकीन प्रब तेरे हार राख राख वडवड़ा है सत्गरु गुरु रामदा सचे पाथ्षा सानू निमाने जीवनों वी जो सत्गरु दे दर्टे असी टैप एहां नमशकार कारणा आएहां सानू वी सत्गरु जी ने एई कोज़ बक्षिश सिखाई है ते अरदास सिखाऊं दे हां सत्गरु ने आखिया पले हो प्रबू असी जीव तेरे दार्दे गरीब मंग दे हां तूं सब तों वड़ा सहाई हैं सानु इना काम आधक विकारां तों इना जमां तों बचा ले रख ले असी तेरे हां ते तूं ही सानु रखन हार है जान नानक नाम अधार टीक है हर नाम में ही सुख मंड़ा है हे प्रबू तेरे दास नानक नू तेरा नाम ही आसरा है तेरा नाम ही सहारा है तेरे नाम वेच जुड़ियां ही सुख मिलदा है इदे च कोई शाक नहीं सत्ग्रु जी दे ए बोल पले बनन वाले हान जदो सत्ग्रु अकाल पुर्ख जी दा बक्षिया होया सत्ग्रु दे राई बाणी दे राई जो ग्यान और पदेशानों मिलदा है जे ऐसे इसनों जिन्दगी दा आसरा बना लईए तो रा बना लईए ते जिन्दगी दे अंदर सोख भी बहुत मिलदा है जे असे इसनों शाड के तोर पई ये ते जिन्दगी दे अंदर दोख भी मुश्कल भी वड़ी बन दी है सद्गुरु एसे लिसानों प्यार नाल ए बात भी समझाओं दे सद्गुरु गुरु अर्जन साब जी दा उचारण कीता होया स्विला बाणी दा ए पंजमा शब्द है आते राग गौडी पूर्भी वेच उचारण कीता होया है साथगुरु जी ने एस पावन शबदे अंदर सानों साथसंगत करन वालेयानू बाणी पढन वालेयानू बाणी नू नमशकार करन वालेयानू गुरु नरसाज रखन वालेयानू ए एक प्रेरणा दिती है क्योंके आपाँ देखिया है साथगुरु जी ने स्विला बाणी दे पहले शबदे अंदर सानों ए समझाया तुम गावो मेरे निर्पव का सोयला हे पाई तुसी अकाल पुर्ख जी दा सोना सिफ्थ सलादा गीत गावो क्योंके एसदे गावन नाल सदा सोख होए जीवन अंदर सोख वासदा है दूजे शबद अंदर साथगुरु जी ने सानों ए बक्षिश कीती के प्यारियो अकाल पुर्ख जी दी सेफ्थ सलादा जेस साथ संगत वेच हुंदी है तुसी उसनों आपने जीवन दा आसरा बनाओ एदे वेच ही तो आड़ी सोबा है एदे वेच ही तो आड़ी पलाई है तीजे शबद अंदर साथगुरु जी ने जो परचलत पूजा है जिसतरा समाज अंदर अपो अपने तरीके नाल लोग पूजा कर दे हन उस पूजानू खंडण कर दें होयां आकाल पुर्ख जी दे बनाए नेयम वेच चलन लई अकाल पुरख जी दे बनाए पाने वेच चलन लई सानू परेरणा देती है जो तेस पावे सो आरती होए ए होई आरती है जो नू पाउंदा है ओ दे मताबक तोर पेना सत्गुरु जी ने चौथे शब्द अंदर सानु गुरु अगे सदा ही समर्पन पावना नर रेन दी जाज सिखाई है ते आख्या है कार डंडाओत पुन वड़ा है पाई गुरु अगे डंडाओत करनी नमशकार करनी इस सब तों वड़ा पुन है ते पंजवे शब्द से प्रेरणानू दोहराओं देया आख देहान हे मेरे मित्रो सुनो मैं बेंती करदा हां होन सत्गुरु अकाल पुर्खजी दी टैल करन्दा सेवा करन्दा विड़ा है समा है इहां खाट चलो हार लाहा आगय बसन सुहेला होन तुसी जदों गुरु नर जुड़के बैठो ए वक्त जिन्दगी दा लाब लबन दा है कुछ प्राब्ती करन्दा है सेवा करोगे ता एस जनम वेच एस समय वेच प्रबु दे नाम उपदेश दी खटी खटके जीवन नू सफलतावल लेके तुरोगे अते पवेख वेच आउनवाले समय अंदर परलोक वेच जोनी सुख मई संतोख वाली बन जाएगी अओद कटै दिन सरेनारे सत्गुरु जी बक्षिश कर देयां आख देहन हे मान देन रात बीत बीत के उमर कड़ दी जा रही है पाव हे मान तैं कमजोर हुंदा जा रहे हैं तेरा सत्गुरु जी नाडों साज टुटन करके देन देन आउद कटनवाला एस सिलसला शुरू हो चुका है जे में सत्गुरु जी रहरास बाणी अंदर बक्षिश कर देयां होयां बड़े प्यारे शब्द राख देहन ते आख देहन हार बिसरत तेरे गोण गड़या हे मेरे मान रबनों विसरन करके तेरे गोण गड़ गए हन तू तबाई वाले पासे तुर पया है ते सत्गुरु जी एथे वी माननों संबोधन कर देयां आख देहन हे मान तेरे गुणावाली उमर कड़ दी जा रही है बीर दी जा रही है मान गुर मेल काज सवारे रहाओ हे मेरे मान गुरु नू मिलके मनुखा जीवन दा काम सिरे चाड ए काम रुकिया होया है एस कामनों तू सवारन ले गुरु दा आसरा ले गुरु नाड मिल गुरु दी गाल सोन गुरु दे उपदेश वाल त्यान दे तू समाज दे बखेडियां विच त्यान दिता है तू काम करोध नार साज बनाई होई है नहीं एसनु शाड के गुरु नार साज बना तांके जीवन दी सफलता होर सोनी हो जाए बड़े चंगे तरीके नार तैनु गुरु सोनी जीवन जाज सिखाएगा इसलए आ गुरु नार साज बना ते कड़ दी उमर दे दोरान सफलता वाले राते तोर पौँ सत्गुरु जी आखदे हन ए जगत विकारा नाल पारपूर है जगत दे जीव तौखलियां वेच सैम वेच डोबरे हन इनना विचों ओही मनुख तरदा है निकलदा है जेसने गुरु दे राई परमातमा नाल जान पशान बना लई है परमातमा दी सोजी हासल कर लई है जिसे जगाए पियावै ए रास अकाथ कथा तेन जानी विकारा वेच सुत्ते होए जेस मनुख नू प्रभू गुरु दे राई आप जगा के ए नाम उपदेश दा अमरित प्याउदा है ओस मनुख ने अकाथ प्रभू दियां गलां ब्यंत गुणा वाड़े प्रभू दी सिफ्थ सला करन दी जाच सिख लई है ओ अकाल पुर्खजी दी सिफ्थ सला विच लगदा है ओ अकाथ अकाल पुर्ख जीदियां ना कथियां जानवालियां बातानू समझ लेंदा है जो गुरु नाड साज बनाओदा है सत्गुरु आखदे हे पाई जेस काम वास्ते एथे आए हो उसदा वन्ज करो जेस काम लई एजीवन मिलिया है उसे काम लई सदा तांग जीवन वेच बनाई रखो ओ हर नाम गुरु दी राही ही मान वेच वास्ता है परमेशर दे गोण गुरु ही बक्षिश करदा है एस लई सब तों वड़ा जीवन दा मनोरत है प्रभु अकाल पुर्ख जी दे गोण एकठे करने गुणा दे मुताबक आपनी जिंदगी नू स्वारना नेजकार मेहल पावो सुख सहजे बोहर ना होए गोफेरा हे पाई जे गुरु दी शरण पावोगे ता आत्मक अनांद अते अडोलता पाव जीवन वेच जेड़ा डामा डोल पान है जो जीवन वेच थिड़कना आ जान्दी है असी एदर उदर पटक जान्दे हां सत्गुरु आखदे एक खत्म हो जाएगी जीवन वेच अनांद आएगा अडोलता आ जाएगी ते आपने अंदर ही प्रमातमा दा टिकाना लब लबोगे पाव परमेशर नू सानू वक वक थावा ते लबण दी लोड नहीं ना परमेशर जंगणा वेच रहंदा है ते ना ही परमेशर किसे वकरे वशेश पावन थावेच रहंदा है परमेशर साड़े जीवां दे हिरदेयां वेच रहंदा है ते सत्गुरु आखदे हन एट काना हिरदे वाड़ा गुरु दे राई लब जानदा है ते फिर मनोख संसार दे इस लोब मोहंकार वाले आवा गवनतों मुक्त हो जानदा है अंतर जामी पुर्ख विदाते शर्दा मन की पूरे सत्गुरु आखदे हे हरेक देल दे जानदवाले सर्ब व्यापक सिर्जन हार मेरे मन्दी इच्छा पूरी कर अंतर जामी सत्गुरु अकाल पुर्ख मेरे मन्दी होने का तांग है मेरे मान वेच एक इच्छा प्रबल होई है किर्पाकार मेरी इच्छा पूरी कर दे दास नानक तैथों एही एक सोख मंगदा है कि मैंनो सत्गुरां दे चरना दी तूर बना दे क्योंके जिन्दगी दी सफलता इसे वेच है जिन्दगी दा सुहपन इसे वेच है जदों गुर्बाणी नू पढ़ देयां तूरे जा तूरी शब्द आउंदा है तूरी शब्द आउंदा है ताँ आम तौरते आपां ए बहुत सारे परचलत शब्दां दे वेच वर्त लेंदे हां के परमात्मा ने जो जीव पे जेहन जेड़ आइना चो नाम जा पदा है उना दे पैरां दी मिटी कोई मथे नू ला रहा है ते कोई उस नू खा के आपने जीवन दी सफलता बना रहा है जदोंके साथगुरु जी दी बाणी ने बड़े प्यारे शब्दां दे वेच सानू एक गल समझाई है के गुरु की सिख्या गुरु का उपदेश साथगुरु जी वल्लों दिती होई जीवन जाच ही असल चरन तूड है क्योंके जिननी देर तक सानू साथगुरु दे चरन समझ नहीं लगणगे ओनी देर तक तूडी दी भी समझ नहीं लगेगी सत्गुरु ने बाणी अंदर ए पुलेखे साड़े कड़े होय हन दूर कीते होय हन ते दाता जी आखदे हान सत्गुरु दा जेडा शब्द है एही सत्गुरु दे चरण हान जदों सत्गुरु दे शब्द जीवन वेच वास जान ते एना शब्दां दा तात सार ही जीवन ल दी सदा चरंतूर बन्या रहा अंतर जामी पुर्ख बिदाते शर्दा मन की पूरे नानक दास इह सुख मांगे मोकव कार संतन की तूरे वाहि गुरुजी का खलसा वाहि गुरुजी की फते